मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि ये सिगरिट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा? क्या ये मेरे स्ट्रोक का कारण बन जाएगा? जो मुझे अपने परिवार पर बोज बना देगा? क्या ये मेरे फेपडों के कैंसर का कारण बन जाएगा? क्या ये मुझे मुझे मूग के कैंसर या रिदे रोग या एंकसीमा के तरहीं लाएगा अगली बार जब आप सिग्रेट या बीडी पीने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिग्रेट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा तमबाकू आज ही छोड़ें सहायता के लिए 18-0-1-1-2-3-5-6 पर कॉल करें या मिस्ट कॉल दे 0-1-1-2-2-9-1-7-1 पर Smoking causes cancer, smoking kills धुम्रबान से कार कोग होता है धुम्रबान जान लेवा है Consumption of alcohol is injurious to health मदरा पीना स्वास्थे के लिए हानिकार रख है Be safe, don't drink and drive सुरक्षित रहे, मदरा पान करके कारी ना चलाए Drug consumption is injurious to health नशीवा पदाधों का सेवन स्वास्थे के लिए हानिकार रख है के लिए हानिकार रख है यह पूल कितने के है एक माला का पचास पैसा पचास पैसे में इडली खाऊंगा तो पूरा दिन चलेगा लेकिन इडली को सर पे नहीं लगा सकते न कितनी में दोगी वह बताओ चालीस पैसे में दूगी अच्छा एक माला आप पचास पैसे में दोगी क्या चले गए न बहुत अच्छे से सूट बूट पहन कर कार में आते हैं और एडली खाने की बात कर रहे हैं अमीर लोगों को एडली फूलों से भी ज़्यादा कीमती है खाने की चीज है न गमंडी लोग कि अर्णा थाने की खाने की बात की बात की बात की बात की है हुआ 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 है हुआ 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 है सूर्य रेखा जैसा कुछ भी नहीं है अरे तुम्हारी कुंडली में दिखे की ही नहीं समझी ऐसी बक्वास कुंडली है ना मेरी कुंडली के मुताबिक दिखती है समझी ये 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 तो मैं देखो, तुम बेकार में मेरे मुझ से गालिया मत निकलवाओ. तू? पहली बात, जो तुला राशी के मुताबिक, शुक्र जाग कर देखने वाला है. केतु को उठा कर अगर गुरू की दिशा में उसको काट कर नहीं बिठाय गया तो, तेरी बी-बी बहुत जल्द मर सकती है. तेरी जी मारो, पीतो इसको, अरे बाबाब, चोड़ दो मुझे, उसे क्यों मार कियो बाई बताओ तो, औरे मैंने कुंदली में चोड़ देखने के नाम पर लोगों को पागल बनाता है, मैं कभी जुड नहीं बहुता हूँ, भाड में गया तेरा सच, अरे कुंदली देखने और हमारे बिठे में सिंप एक ही परण देखनी है, तुम छोड़ नहीं हो, तुम में बता सकता हूँ, तुम्हारी शादी हो गई है, ये सारा डेटेल्स मुझे पहले ही बता देना, फिर बाद में अगर तुमने मेरी कुंदलियों में कमी निकाला, तो समझ लेना तरा नाम बाहर को इदर शाता है, तुम्हारा लक्षण बस ऐसा ही है, फिर भी हम दोनों के चेरे में लक्षण एक हिसाब से कैसे आया, बावरे चोर कई के प्यारे, इधर आ, इधर आ, इधर, अरे, रुक, रुक, ये काम बतातों, इधर, इधर आ, मैं कब से तुछे ही ढून रहा था यहां पे, अगर हम दोनों एक हो जाए ना, तो यहां पे बागी जोसियों की तो सिट्टी-पिट्टी कुम हो जाएगी, हम दोनों का आधा-धा, तो मार खाएंगे उसमें भी आधा-धा कर लेने का, मन्जूर है, चलो चलते है, मेरा तोता कभी जूट नहीं बोलता है, वो पास किवल सात रुपे हैं, सुबह से मैंने कुछ खाया नहीं है, चाई के लिए एक रुपे रख लेता हूँ, और बागे छे देता हूँ, चलेगा, पांच रुपे चलेगा, वैसे देखा जाए तो बहुत कुछ बोलना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए अभी वक्त नहीं आजाओ भई, आजाओ, एक लगाओ, चार लेजाओ, एक का चार, एक का चार, एक का चार, चार का आट, आट का सोला, चलो आजाओ, आओ देखो, बाहर रखने वाली चीज़ें अंदर मैं लखडी रखता हूँ, आजाओ भई, आजाओ, एक का दो, दो का चार, चार का आट आजाओ भाई आजाओ प्रणी कमपणी का हो गया आजाओ अरे जब क्वेलना नितु 2023 क्यों दबल मिलेगा आप खेले 18 Americaわか़ камघ मैंने लिता fij हम दिए flesh あ यसे बेंगे नियुक। एक कचार, चार काट और आट का सोल मिलेगा आओ भाई आओ अगर नहीं मिला तो मुझे पर इल्जाम नहीं लगाने का रखो भाई रखो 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 भाई कभी भी रख सकता है अब फिर मैं जी दिया यह पैसा कंपनी का हो गया आजाओ आजाओ खेलो एक कचार अड़ी योड चाए आरे दो रखने से चार मिलेगा ना मेरे पास नहीं है पैसा पैसा नहीं है ना तो एक काम करें तुम सीधा उस तराब में जाओ तुम वहाँ पे जाके पानी पी लेना और सीधा निकल जाना यहां से अगर मुझे इटली चाहिए पक्का चाहिए देखो वहाँ जो देख रहा है वह चाय की दुखान वहाँ जाओ और जितना मन करें पेट भर के खाले ना तुम आज़ भाई आज़ आज़ नाम का है तुम कि आपका इसे सब की सामने नी पदा सकता बेटिंग कुमार बेटिंग कुमार मैं जा कर बोलूँगा हाँ जाओ साला मुझे ही पकड़ के गोल गोल घुमा रहा है आजो भाई आजो जाओ राजा जाओ पांच और तिन पंद्रा अच्छा ठीका जुन जुन उस पत्ते को लेकर बाहर फेंग दे एक रुपे चालीस पैसा हाँ एक पैकट बीड़ी और एक मासिस देदो है रुको जोरा इसे कितना देना है हाँ तीन पचास बेटिंग कुमार के खाते में लिख लो बेटिंग कुमार का खाता? उसमाम का कोई खाता नहीं है हमरे पास वो सब मैंने जनता उसके कहने पर ही मैं यहाँ पर खाने के लिए हूँ उसके बाप की जाइदाद नहीं है यह दुकान इस अच्छे पैसे दे कर जाओ, बेटिंग कुमार बड़ाया खाता रखने वाला मेरा पूरा पैसा उसने ले लिया और बोला जितना चाहो उतना खालो अरे बापरे उस कमभक्त की वज़े से मेरा जीना ही मुश्की लो गया है वो, नलायक वहाँ बेटकर जो मन्मानी ना उसे मैं छोड़ूगा नहीं कुछ भी ओर तो में तुमें इससे नहीं छोड़ने वालं चलो दर चलो और जाता हूं अंधर चलो अंध्र वा जो और जंडीश यो ना अंधर चलो अरे, कहा लिया जा रो मुझे, छोड़ दो, अरे, छोड़ दो मुझे, अरे, अरे, वाँ, तो भाँ अशुरू होगी तुमारी नोकरी अरे, रो क्यो रहो तुम, बेचारा, वैसे भी तुम रो रहो ना, थोड़ा जुक कर रहो, तुम्हारे आशु का पानी उस आटे में गिरने मत दो, कम से कम, नमक का तो फैदा होगा, पीसो पीसो, अच्छे से पीसो, नमक कम है, भीसो, पो कि भीसो, नमक की यो स्थिसयाा थात्यस का एवावारी तुम का घबाला, जो आँ होगी नहाँ पीसो, अरे, वीसो, यू़ुल होगी, तुम्हादारा, वैसे ही नहाँ आटे यू तुम्हारे भीसो, मैं उतल ब éénवाँ बड़़ा, जकि दो. कल फूल नहीं खरीदा, मुझे माप कर दो, मेरे पास चेंज नहीं था, सौ का नोट था, अभी दो फूल दे दो, ये लपचाज वैसे दो काफी है? वैसे, ये जो फूल को रखने के लिए मेरे पास जगा भी नहीं कार में रख सकते हो, मंदिर में रख सकते हो, कुछ भी कर सकते हो उसके लिए तो इतना है फूल काफी है, बस ऐसे ही मैं दाम पूचा था फूल खरीदे भी न गया था, वो सोचकर दुख हो रहा था मुझे इसी कारण मैंने तुमसे पूच लिया जिनके पास कार है उन लोगों को, असी पैसे में क्या तकलीफ है वो ऐसी बात तो नहीं है, लेकिन सव की गड़ी को लेकर किसी से छुट्टा मागेंगे तो चिल्लर पैसे कौन देगा आजकल इसलिए बोला था इतने सारे पैसे कहां से आए? वो मैं धन्दा करके कमाता हूँ ऐसा क्या धन्दा करते हूँ? वो इलाइची है ना? मैं वो इलाइची लोटिंग का धन्दा करता हूँ बातो बातो मैं याद आया कि इलाइची की दू गारिया भेजना है मैं जाके आता हूँ, ठीक है, अपना द्यान दखना मैं अपनी बीवी की कातिर मैं आज मर जाओंगा मेरी लाश मिलने के बाद सब लोग जोड जोड से रोएंगे और मैं उपर से देख कर तुम लोगों के उपरा सुनगा क्ःश्च को कि यह विए… वा कलो यहार … वओ… हबागा और शूच जी रुकिये बुख जाये पार मोजे ना, शूच जी मिझे तो मोजे में शूच पूणो, अब मुझे इस दुनिया में नहीं रहना मैं बहुत बदनसीब हूँ मैं महापापी हूँ देखो ऐसा मत करो उसकी वज़ा से ही मेरी भीवी है जो मुझे छोड़ कर किसी और से प्यार करने लगी है मुझे मर जाने तो ऐसा हुआ क्या? मैंने बहुत सोचा जरा अचे सोच कर देखो अब मैं उसे बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा मैं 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 आव इंसाफ कर के रहूंगा आज मेरा ये इंसाफ सुनने के लिए तुम तु हो जिसे मैं सारी बात बता सकता हूं चलो आज तुम मेरे घर चलोगे देखा तुमने यह मेरा खुद का घर है सपनो का घर यह क्या? आरे तुम चुनता मत करो आज हाँ आजो मेरे साथ पकड़ लिया पीछे से पकड़ लिया छोड़ो छोड़ो मुझे अरे भाई छोड़ो मुझे मैं बिल्कुल ठीक हूँ सुनो यह मेरा प्यारा सा डाइनिंग रूम है डाइनिंग रूम नई वो देखो वो है हमारे डाइनिंग रूम नई हाँ हाँ और यह है मेरा जारा बैडरूम मेरा है तुम चंता मत करो आजाओ आओ और यह देखो यह है मेरा बिस्तर और यह मेरी सुन्दर पत्नी है और यह है मैं और मेरी बीवी अच्छे से चंत की नीन ले रहे है हम उस तरब के कमरे में जाकर रहेंगे हाँ चलो और देखो यह है हमारा रूम सर सर मत बोलो तुमारा स्थागा भाई आप सुचए यह सर नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता तुमने मेरी जान बिचाई है तुम मेरे जिगरी दोस्त हो तुम मेरे सब कुछ हो तुम कही मत जाओ बस मेरे साथ रहो मैं जाकर कल आता हूँ जारे छोड़ो जाओ कल जब तुम यहां आओगे तब तक मैं जिन्दा नहीं रहूंगा तुमारे चले जाने के बाद मैं उस तालाब में कुछ कर आत्म हत्या कर लूँगा जाओ नहीं नहीं रहने दो मैं निचे ही सोजाता हूँ जाओ जाओ निकाल जाओ अरे नहीं नहीं तुमें मैं भी जयमीन पर सोता हूँ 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 का जा रहा हो हाँ आहाँ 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 अपस्ट पूरत द्रीट ए तो पॉने तो उठ्दिया से चलिकल सज्वता तु कौन है जल्दी बता कौन है तू यहां कैसे आये तू मैं पुलिस को मुलाओंगा चोर चोर अरे चोर नहीं हूँ कल रात आग्मी तो यहां पर लाकर के शुलाया था मुझे आरे किसी स्कूल में पढ़ाया है तुझे चल निकल जाए यहां से पानी में डूप कर मरने जा रहे थे अब मैंने बचाया था इज़्द से जा रहे हो या वाच्मैन को बुला कर धक्ये मार कर भगों यहां से कर दो ऑते आत्मया करने की कोशिश कर रहा था कोशिश कर रहे थे न देखा किया बोल रहा कि योगे लेकिन ब्रुख नको पा पगल बना दे यह लोग ज़रा भी अखल नहीं है। सही बोला आपने। अरे छोड़ो भाई लिगाल। कल रात को नशे में तालाब में डूप कर खुदकुशी करने की कोशिश कर रहा था। मैंने बचाए से और मुझ पर ही हिज़ाब लगा रहा है। सिर्फ नाम की पुलिस है। जब देखो तब मेरे धंदे पर लात मारने आ जाते हैं। इस दुनिया में और भी तो कितने धंदे चल रहे हैं। अरे आजाओ भाई आजाओ। एक का दो, दो का चार, चार का आठ, आठ का सोला मिलेगा। जितना भी लगाओग उसका डबल मिलेगा। अरे क्या रखा इधर, पता नहीं कहा सा जाते हैं। आजओ भाई आजओ। आजओ भाई आजओ, दो रखने से चार मिलेगा, चार रखने साथ मिलेगा। आजओ भाई आजओ। तुम्हें नाटक करके पैसा लेना चाहते हो। मैं तेरे बाप क्यों उम्रका हूँ, पता है तुझे। तो क्या पिता जी ऐसे खेल खेलते हैं। चलो जैसा मैं बहुत दो, वैसा करते जाओ। ठीक है, चलो इसे निकालो, निकालो, अब इसमें डालो। यह हुई ना बात, अब तुम जाओ। अब मैं चाय कैसे पिऊँगा। चाय ना, वहाँ जाकर पी लो, मेरा नाम ले ले दरा, मैं बिलबढ़ दूँगा। तुम्हारे बाप की दुकान नहीं वो, ऐसा ही वो चाय वाले ने कहा था। तुम एक काम करो, सीधे उस चाय की दुकान में जाओ, और वहाँ जाके, तीन पराठा, दो पापड और एक चाय, यह सब पूरा खालो, और सीधे कल्टी मार लो। तो फिर अब एक काम करो, मैं इसे अंदर खोल के इस पचास पैसे को मुझे दे दू। मुझे पागल बनानी की कोशिश मत करो, नहीं जाओंगो, जो यहां से, नहीं जाओंगे, तो फिर मैं ही जाता हूँ, चालो, मैं ही चलता हूँ अभी यहां से, अच्छो, तुम हो क्या चक्रवानी, मैंने तो सचा की, आवाज मत निकालो, वो आदमी अंदर पूजा कर रह कौन? चक्रवानी, तो तुम नहीं हो क्या चक्रवानी? अरे हाथ में बिना चक्र के मैं कैसे चक्रवानी हो सकता हूँ, वैसे मैं कौन हूँ और वो आदमी कौन है, उस आदमी के कदमों का पीछा करके, उनके कदमों का आशिरवाद लेने वाला एक साधार लियान हूँ, मा वो नहीं है, पहले मिलने के लिए अनुमती, अपोइंटमेंट, तो फिर तुम मुझे खरीद कर दे दो ना, उस आदमी का प्राइविट सेक्रेटरी अडीपली है, भाई के लिए ले के दूँगा, वो कैसे, अपोइंटमेंट, आइंडमेंट, ठीक है, कल सुभा दस बजे, ठीक, तो फिर मैं जाकर कल सुभ़े दस बजे आता हूं, ठीक है, वेसे, तुम्हारी ये साहता किसी काम को विगाड तो नहीं देगी, ना, उसे आप सामने से देकर, समझ लो, काफी है, ठीक है, मैं जा करा तो ठीक है, सुनो वैसे कल सुभे दस बजे का पॉइंट मेंट है ना बहुत बड़े चोरो तुम जाओ जाओ भाई, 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 एक मचली ढून कर लाया हूँ क्या है? वो चाय वाला गोविन नायर कल सुभा दस बजे आएगा तुम जा करना, उस आदमी की सारी जानकारी लेकर सीधे मेरे पास आओ तो फिर उस आदमी की मैं डायरी लिख रहा हूँ अरे तु कैसा आदमी है, उस डायरी में तो सिर्फ दुकान के उधार लिखा होगा ना अरे सब लोग डायरी लिखने के सौबाव के थोड़ी होते बेवकूफ जो नहीं लिखते उनको छोड़ दो मेरा जो काम पहार तोड़ कर पानी निकालने जैसा है कैसे मैं इस काम को करूँगा अरे बाँ बिना महनत के कुछ पा सकते हो क्या बर्खरदा दस पैसा कमाने के बाद मैं भी अपना बोड़ी बना लूँगा अगर हम दोनों मिलकर एक हो गए हम दोनों साथ मिलकर इन गाउवा लोग को धोका दे कर हम दोनों बहुत पैसा कमाएंगे मेरी बास सुनो तुम जाकर उसके बारे में सारी जानकारी लेकर आओ मेरे पास उन सब जानकारी से हम लोग खुब पैसा कमाएंगे बाग एक काम मैं देख लूँगा संभाल लूँगा यस गुड नाइट सिट डाउ ओके ये लो पी लो अरे पी लो अब पी भी लो आप संभाल लोगे ना हाँ पी लो अरे रे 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 तू भी चोर है और मैं भी चोर हूँ ऐसे घूम फिर के मताओ सीधा आओ और सीधा जाओ तो फिर मैं सीधा बूलता हूँ उस गोविंद पिल्लेई की बेटी की शादी कराने के लिए कुंडली लेकर प्रोफेसर चक्रबानी के पास आये थे अरे अपना वही चक्रबानी वैसे पाटी हमारा आदमी है इसलिए जरा डिटेल्स निकाल कर दो अगर हमें डिटेल्स मिल गए तो हमारे मूँ में घी शकर और वो घी शकर हमारे पेट में जाएगा खी शकर को निकालने के लिए तूता चाहिए क्या बात है तू तो बड़ा होशियार हो गया कमाल का आदमी है तू अरे गुमा भिरा कर बात मत करो क्या बात है उसके लिए पहले मुझे सो रुपे दो एक सो रुपे अरे किसे चाहिए तेरे सो रुपे उल्टा तुझे मैं सो रुपे देता हूं, गोविन के बारे मैं सब कुछ जानता हूं, इसी से तुम्हें पैसा कमाता हूं, आओ भाई आओ, मन्जूर है, मन्जूर है, आओ चलो मैं तुम्हें कबसे डूढ रहा था, मैं कांट से चलो और तुम पैदा चलो यह हो नीजाए चलो, चलो। लेकिन मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं तुम्हे सब्सक्राइब को दोश्ति नहीं है कुछ मत बोलो तुम मुझे गल्स समझ रहो जो मेरा है वो सब तुम्हारा भी है तुम मेरे साथ चलो अगर मेरा इस दुनिया में कोई है तो वो सिर्थ तुम हो तुम चलो मेरे साथ चलो ने शाथ रने के बाद में तुम फिर वतल जाएगा सच में, सच में ऐसा लगता है कि अब तुम्हें मेरे उपर विश्वास नहीं रह गया तुम्हें देने के लिए मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है बस ये कार है किसे तुम ले नहीं चाहिए मुझी जिसने मेरी जिंदगी को बचाए उसको इतना शुक्रियादा नहीं कर पाया तुम मुझे माफ लगेगा दोस्ति चलो मेरे लिए चलो चलो जाओ ले जाओ मैं चल कर चला जाओंगा आज के बाद से ये गाड़ी तुम्हारी है अरे नहीं चाहिए मुझे मैंने गाड़ी तुम्हें गिफ्ट में दे दी ले जाओ अरे मुझे माफ कर दो जाओ कर दो ना माफ जाओ बैठो ये कार तुम ले लो जाओ तुम कार से जाओ मैं पैदा जाता हूँ हाँ जाओ पोल वाली उतर जाओ टोकरी में उठा लूँगा क्या तुम्हारा गर यही है तुमने जैसे बताया है मैं वैसे ही आया हूँ सीड़ी में कोई जाड़ है क्या है ना तो फिर यही है मेरा गर टोकरी मुझे दे दीजिये मैं चलता हूँ इलाइची के व्यापारी घर नहीं आओगे मेरा नाम इलाइची व्यापारी नहीं है मैं तो इतना ही जानती हूँ ना आपने नाम नहीं बताया मेरा नाम मोहन लाल अगर तुम चाहो तो मुझे मोहन बुला सकती वैसे मेरा नाम फूल वाली नहीं है मैं तो इतना ही जानता हूँ, तुमने कभी बताया है नहीं मेरा नाम शालीनी है और सब मुझे प्यार से चिक्कु बुलाते हैं सिर्फ मेरे बड़े भाई गजरा फूल ऐसे बुलाते हैं पिताजी भी ऐसे ही है, सब लोग मेरा नाम बिगाड करें समलके अरे, वैसे इस घर के अंदर आते ही हर कोने को मैं पहचान लेती हूँ ये खंबा दर्वाजा सीड़ी, इन सब की आदत है मुझे आओ, बैट जाओ चिक्कु, अच्चो कौन है? मेरा बड़ा भाई सबसे मार्कुइट करता है मेरे पिताजी को भी मारा है, ऐसा पिताजी ने बोला कहते हैं, वो बहुत बड़ा गुंडा है जीकु, तुमारे पिताजी कहा है? मुझे माफ कर दो, मैने तो ऐसे ही पोच लिया था कचेरी में गाना गाया करते थी, अचानक से मुझे खून निकलने लगा और तभी, मोहना बैठिये मैं अभी आती हूँ देवे लो, ये पी लो ये क्या है? खोड़ी सी लस्सी है कार चलाते वाद आपको गर्मी लगी होगी न वैसे बड़े आमीर लोग लस्सी पीते हैं क्या? अच्छी है मीची, थोड़ी और मिल जाते तो अच्छा होता अरे, इतना ही है चिको, ये वीरा तुम बजाती हो? पिताजी के साथ कचेरी जाती थी तब वीरा बजाती थी अभी सिर्फ मेर पास ये ही बच्ची है जो भी था, उसे भाई ने दारू के लिए बेच दिया वो सब छुड़ाने के लिए नहीं हो वैसे इसे बजा नहीं सकते दो-तिन तार नहीं है से भाई को बोलो तो गाली देते हैं तार खरीदने का पैसा मैं जमा करके रखी हूँ तो फिर लस्टी इतनी ही है मैं चलता हूँ मैं इस कार को ले जाकर नहीं दिया तो मामला गंबेर हो जाएगा चलता हूँ सब अच्छा होगा भगवान को दिल से याद कर लो मैं देख लोगा कल्याड हो मंगल हो शुभ हो ये चक्रबानी का वाक्या है चाय की दुकान चला रहे हो ऐसा चक्रबानी बोल रहे है हाँ सही बोल रहे है क्या तोम चाय की दुकान चलाते हो हाँ देख लिया मैंने ये प्रेम अभिशेक है, बारबर है, तुम्हारी बेटी से जुड़ा है, चक्रबानी का भाग्य है आपकी बेटी किसी बराबर वाले के साथ प्यार का चक्कर चला रही है, ऐसा चक्रबानी बोल रहे है कहीं के ऐसा है उसके मुझे सामने गाली देकर दोल अफा दोंगा एक ख्वाइश मेरे दिल में है लेकिन वो जिन एक्सरसाइज कर रहा है उस वज़े से वो मुझे उठा उठा कर मार देगा आपकी पास कोई पाय तो पता हो न नेम्बू टोटका बिल्ली का टोटका दिख र हाँ शादी को लेकर भी उसने काफी भैंकर टोटका किया है लड़के को अकल थूड़ी जादा है हर जगा टोटका घुमा कर रखा है हर जगा पे जादू करके रखा है ओम रीम श्री शंकर बाबा की भी ये चक्रबानी के वाग क्या है अरे रिष्टेदार ही टोटका कर रखे हैं अरे भाई के बीवी के बेहन की शादी नहीं करवा सकते ऐसा आपके बूलनी के वज़ा से गुसे में बेटी मालती और आपके उपर मुर्गी का सर काट कर टोटका कर रखे हैं ऐसा आपके बारे में चक्रबानी जोतिश बोल रह आयो मा मर गया कैसे धोके बाज लोग है मान गया आपको मैं यह सिर्फ जलन के वज़े से किया गया टोटका है चक्रवाणी जी कितना ज्यान हासिल करके बेठे है जैसे एक बात मुछूँ इसका कुछ उपाई है तो बताईए ना हैप तांबे में रखा गया टोटका अंदर का टोटका? बाहर का टोटका सारे टोटके को खाड फिकूँगा यह चक्रवाणी के वाग्य है जो तांबे का टोटका है उसे निकाल कर फैंकना है ऐसा चक्रवाणी भाई बोल रहे है अहां हां ऐसा ही चक्रवाणी भाई बोल रहे है बहुत खुशी की बात है तो फिर मत चलोगा उसको जाल में फसाओ यह चक्रवाणी के वाग्य है अरे एडवांस दे कर जाओ ऐसा चक्रवाणी भाई बोले बहुत तो मैं भूली गया था एडवांस लिये बिना ये चक्रबानी कभी भी काम नहीं करता है ये चक्रबानी के बाग क्या है 50 रुपे नहीं चाहिए 200 रुपे चाहिए ऐसा चक्रबानी भाई बोले 50 में टोटका मुश्किल है 100-200 में टोटका निकालना आसान है किसी और को इस मामले में लाने का नहीं, ऐसा चक्रबानी भाही बोले। अरे मैं कभी इस तरह का काम नहीं करता हूँ। इसमें 200 रुपया हैं, इससे काम चलता है। इसमें पैसों में काम बन जाएगा। क्या टोटका है। पता नहीं केसे निकालेंगे। सोना नहीं, ये चक्रबानी के बाग क्या है। तुम मोहन हो। आज कार नहीं लाये हूँ। कार लेकर आया हूँ। वहां उधर खड़ा किया है मैंने। यहां पर गुमाने में तकलीफ होती है। पूल खरीदने आये हो क्या। तो फिर। क्यों ऐसे नहीं आ सकता क्या। बताओ मुझे। आ सकते हो ना। मेरी एक मदद करोगे। वीना के तार खरीदने के जो पैसे जमा किये हैं वो मैं लेकर आई हूँ। इस गुल्लक मैं है। मैं दुकान नहीं जानती हूँ ना। इसमें क्या है। मैं खरीद कर देता हूँ ना। किसी और से नहीं बोल सकती इसलिए तुमसे बोल रही हूँ। व्यापार करने के बाद तुम्हें वक्त मिलेगा क्या। पैसा चिक्कु तुम रख लो। शाम को घर आते वक्त तार ले आऊँगा। हम अमेर लोगों को दो तार खरीदने के लिए सोचना नहीं पड़ता है। केवल दो इलाइची का दाम है वो। वैसे में तार लेकर आऊँगा तो चिक्कु तुम मझे क्या दोगी। शाम को मिलता हूँ। जोतिष, जोतिष, किसी को अपनी कुंडली दी खानी है क्या? कुंडली दी खानी है क्या? जोतिष, हाथ की रेखा, हाथ की रेखा देखो, चक्रबानी बाई के आने के बाद, तुम्हारे खाने के लाले पड़ गए न? को हुए? अरे, तुमें तु कोई तकलीफ नहीं है न? मैं बरदाश कर दो मेरा कोई नुकसान नहीं हुआ है, समझे? देखो, पुरानी बीडी को मैंने छोड़ दिया है बड़ी आई चोतिष देखने वाली अरे, तोते को तो कम से कम तकलीफ दिये बिना छोड़ दो नहीं तो इस काम को एक दिन मैं करूँगा बड़ी आई कुंडली देखने वाली तु अरे, चल, उस दिन मैं तुझे पकड़कर इसके अंदर कर दूँगी अरे, तुम्हें उसके लिए एक और जन्म लेना पड़ेगा अवे, चप, अगर एक बाप की अलाद है तो इसे खोल कर दिखा इसी के अंदर तुझे बंद करके मैं पत्ता काटूंगी काटेगी, काटेगी, हम देखते हैं, काटेगी तुम इस एडी पल्ली के बड़े भुजूर्ग के साथ लड़ रही हो, याद रखना मैं निकालता हूँ, काटेगी आप गुस्सा मत करो ए भग्वान तोता भाग गया, मैंने दो दिन से कुछ नहीं खाया है जो पैसा तुम तोते को देती हो वो पैसा मुझे देदो, मैं यही बेठकर तमारे पत्ते निकालता रहूँगा तुम्हें रख के मैं पत्ता निकालू कौवव दीदी आप बोली थी ना उस एडा पली को अगर तुम्हें तोता निकाल दिया तो मैं तुमसे पत्ते निकलवाओंगी मैंने सुना ना तोता हो या एडा पली आपको पगार तो देना ही होगा ना वो पैसा मुझे दे दो, मैं रह जाओंगा अबे बेवकूफ क्या हूँ? मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है तुम्हें भूख लग रही है ना? बहुत भूख लगी है क्या? चलो तोड़ा सबी दो ना तुम्हारा घर का है? बहुत दूर है कोई कूट के बाद फालो सेरी नाम का गाउं है घर में कौन-कौन है? कोई भी नहीं पिता जी थे लेकिन मर गए मंदिर के पुजारी थे बालुचरी गाउं में मनी पंडित बोलने से वहां के सब लोग जानते है ऐसा पिता जी बोलते थे लेकिन केवल लाम है जब पिता जी मर थे तब मुझे केवल एक कंगन ही मिला मंदिर में जब पुजा कर रहे थे तो किसी बड़े आदमी ने दिया था भूट के कारण मर गए थे जब मेरे पिता जी मर थे जमीन जाजाद तो नहीं थी लेकिन मेरे पिता जी बहुत बड़े आदमी थे वो कैसे उनके मरने पर बहुत भीड थी इसलिए त्योंकि बड़े लोगों के मरने पर ही इतनी भीड जमा होती बस हो गया तो फिर मैं पत्ता निकालने चलू नहीं नहीं मैं दूसरा तोता खरीद लूँगी जब तुम्हें भूख लगेगी तब मुझे बोल देना ठीक है जाओ हाथ दोलो कवदेदी है वीडा के दोतार का कितना पैसा है तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या चलो हाँ एक दाम दो सो रुपए दूँगा मेरे पिताजी की अंगुठी है आरे किसी की भी हो मैं सिफ दो सो रुपए दूँगा यह बड़े सादू महात्मा ने दिया है दो सो रुपए चाहिए तो बोलो नहीं तो इसे लेकर जाओ लो मेरे पिताजी की आखरी निशानी ये एक ही चीज है दाए सो रुपए दो ना बोला ना नहीं होगा समझ में नहीं आदा तो फिर वीना का दो तार खरिदने के लिए पैसा दोगे ना आरे तेरा और मेरा ऐसा क्या खास रिष्ता है आपस में पैचान रहना जरूरी है क्या आजकल तो हरको रिष्तिदार बन जाता है तो फिर एक दाम दो सो रुपए दे दो इससे मत ले कर जाओ भाई यहां पे और भी चीज़े हैं आप उन्हें ले जाओ लेकिन इससे मत ले जाओ लोगों के दूसरा काम नहीं है क्या वो जो घुड़ा बेट रहा है उसमें नाच गाने के लवाए यहां पर क्या कमा रखा पिता जी तो मेरे लिए जाद मत करो उस पिता का नाम भी मतलो मेरे सामने बड़ा नाच गाना संगीद कराने के हैं यह भाई जीको रो के रहे हो तुम अच्छा भाई नालायक कहें कि ऐसा बुलाया ना कोई बात में हाथ दो मैं बोल रहा हूं ना हाथ बढ़ाओ देखो नहीं तो मैं कभी नहीं आऊंगा फिर हाथ लाओ मुझे यह नहीं चाहिए वीड़ा कातार तो मिल गया ना अब तो हसो इसे लेकर गाना गाना पड़ेगा आज नहीं गाओगे तो चलेगा किसे और दिन गा देना वीना को बड़े भाई बेचने के लिए लेकर गए हैं वहां थाओड़ें आज में अव्यविवा भी जुक्राण को जाओड़ें के लिए इस अवे विल्यार क्या चाहिए विल जो कर दो राफ। आप से हो से कर दो फिर दाशच। कि आप केष्ग, बन्हें हमगों больше पालोques, रना का झालोС़ाँAm बाने की खिल हो, का झाली हिर्षोना काम खोदो यह अपने वक्त बर्बाद कर रहा है, खोदो मतलब खोदो चादी ज़दी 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 खोदो हाँ हाँ तू किसे को पता चले भीना तूम खोद कर शुपा कर रख्यो जानते नहीं हो यह बुरी आदत है आँ हाँ देवी मां भद्रकाली मां दुर्गा मां हे शंकर भाबा यह काला जादू है, तुझे जाने नहीं दूँगा छोड़ूँगा नहीं तुझे अपने साथ ले कर जाऊँगा रोक, कहां जाता है, रोक, कहां जाता है रोक, रोक आज मैं तुझे अपने साथ लेकर ही जाओंगा, चाहे जोह जाए पानी लाओ खोदो यहाँ पे, खोदो खोदो इधर का काम खत्म हो गया, काम खत्म करके किसी और के काम पर ध्यान देंगे देखा ना, अगली बार पाप करने के पहले तु दो बार सो जाए इसे नीचे रखो, यहाँ, यहाँ, यहाँ नीचे रख दो इसे मुझे दो लाओ यहाँ का काम हो गया, अब कट लेते हैं आहाँ, ओ तू कैसे नेमा देखोगी मुझे, मुझे क्या मुझे तो मोहन को देखता है सर, यहाँ, कमीन क्या बात है, आख दिखाना है ओ चलो इससे पढ़ो, A यह M इधर M अरे, मुझे नहीं तो फिर इस लड़की को तो पहले बोलना चाहिए न चलो बठाओ इससे यहाँ किस आख में कमी है दोनो आख में, सर ओह चलो एपढ़ो A हाँ और यह M नहीं M और यह वाई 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 तुमसे पूछा क्या इसे दिखाई नहीं देता न अच्चा बिलकुल नहीं दिखाई देता हाँ तो फिर इसे देखो सर दोनों आखों से नहीं दिखाई देता है अच्चा बिलकुल नहीं देता तुम्हे थोड़ा बहुत भी तुम दूर हो मैं लड़की से पूछ रहा हूँ अच्च नहीं दिखता अंधिरा ही दिखता है वेरी गुट वेरी थोड़ा खर्च होगा इस बीमारी का नाम है तुम्हें बताने पर क्या समझ में आएगा नहीं न इस बीमारी को दूर करने के लिए ओपरेशन करना पड़ेगा लेकिन थोड़ा पैसा खर्चा तो होगा 10-20 रुपे होगा क्या अरे 10-20 रुपे नहीं दो हजार तक लगेंगे दो हजार रुपे में तो कुछ भी खरी सकते हैं हाँ खरीद तो सकते हो पर आख ऐसी रहेगी सर कम होगा क्या क्या? पैसा यह कोई सबजी बेजने के दुकान है दो हजार रुपे में एक पैसा भी कम नहीं होगा जब हाथ में पैसा होगा जब लड़की को लेकर आना वर्ना मत आना प्रजाफ सुबस सुबस आजाते हैं जाने अरे मुंडी क्या देख रहे हो पैसा नहीं तो निकला यहांसे सुबस वह आ जाते हैं, पैसा नहीं है, पैसा नहीं है, बिना पैसे कही आ जाते हैं, कुंडली दिखाने, ये कौन आया, आज तुम्हारे हाथों से पूरा पैसा ले लूगा मैं, तुम्हें, अरे ये क्या रख रहे हो, पांच पैसा, एक काम करो, सीधा जाकर एक शयद की थाई पाना है, कुछ भी हो, लेकिन तुम्हारे जैसा नहीं हूँ, हाँ, ये हुई न बात है, हाँ, ठीक जगा पर लगा हूँ, ना, हाँ, हाँ, अरे बाबरे, अचा नहीं हो सकता, चोड़ो दुपले, चोड़ो, मेरा पैसा वाबस करो, ये पैसा से कंपणी के है, किसी और को जाकर सुनो तुम्हारी काने मेरा पैसा देने के बोल ला हूँ असीनम आकर कमाता हूं मैं तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे तुम्हें मार की पैसा लिया है मैंने आओ मुझे मेरे पैसे दो मेरे पैसे दो देदो मैने से कवाय है अरे अरे आरे आरे puणो छोड़ू छोड़ो जबना मत दरो चोड़ो अरे मारो मारो वाट च्छड़ो दूर चाओ क्या हो दोनौ अरे हटो निकलो तुम्हीं आसे अरे इसने गलत खेल कर धूके जब मैंने पैसे चील लिए मैंने ऑपरेशन के लिए रखे दे पैसे अरे पुलीस तेरी रिष्टेदार है क्या मुझे मार कर दमके था मुझी जब अच्चु का मन करेगा तो ही अच्चु पेज़े देगा लेकिन जवर्दस्ति से कोई मांगेगा तो अच्चु नहीं देगा अच्चु के खिलाब कोई भी अवाज उठाएगा तो अच्चु से मारेगा अच्चु के मारने से तुम मर जाओगे समझ मैं क्या दारूपी कर मरमानी दिखा रहा है ये कैसा देपा रहा है अच्चु नाम कर यहां पर कोई है क्या कौन है वो जाये मारना है अच्चु को मारना है अच्चु को लेकर किसी और को मारना है जरूर कुछ चाहिए हाँ जरूर चाहिए तो फिर यह ले काफी दिन से हाथ नहीं साफ किये अब मुझे क्यों मार रहे हो मुझे अच्चू से मिलना है ठीक है ये खड़ा तेरा बाब आप भी अच्चू हो क्या तो फिर आप मेरा एक काम कर दो सुनो मुझे दर्द हो रहा है कुबार ने मेरे पैसे छीन लिए है मुझे लेकर दूगे क्या मुझे तू कहकर बुला रहा है तेरी इतने हिम्मत तुझे तुम्हें मुझे गुस्सा जाएगा सुनो मुझे गुस्सा जाएगा अरे फून निकल रहा है बेटा रहो मतना तुम्हे दारू चाहिए क्या क्या हुआ कुछ चाहिए तुम्हें तेरे बाप को भी पिलाओंगा मैं चल सिद्र से निखल पी नहीं नहीं चाहिए मुझे तुछ मैं देखरोंगा तुझे तुम्हें भी दारु पिलाँगा रूप ये ले पी पी ये दारु तेरा खून पी जाँगा मैं, ऐसे पिना तुम्हारे हाडवी पापड बन जाए, यह ले, हट नहां से पीज ईड़ найти पापड जसे नहां सेवो बन्हां से एो जाओने पीजसरो ओलावी झाल माइoca डिज जाप बने जाओनाव है कार भीज씨 के राव है पीजिये ay कि अ, कि अ, कि अ, कि औरमाप और मृमम рыlt yhtstory जदार तियू करें और तो समय का बढ़ है और दो धनेदींद। कोई दो एक पहले बОल रहा था देदी वो मुझे भारने रगा भार यद्वा एक बात नहीं तो माजा आओ आओ, चलो मैं तुम्हारे लिए इडली लाती हूँ, आओ कुछ भी बोलो, तुम जैसे दिखते हो, वैसे बिल्कुल नहीं हो देखो, उस अच्चु को मार के कैसे पापड बना दिया तुमने? मुझे मारा ना, कितनी बार कहा मैंने मुझे मत मारो इतना कुछ हुआ लेकिन फिर भी पैसे तो नहीं मिले ना? किस लिए चाहिए वो पैसा भी तुझे? हैं? भूक लगने पे मैं तुझे खाना खिलाती हूँ ऐसी बात नहीं कोवा दिदी, मैंने एक ओपरेशन के लिए रखे तुछ को से ओपरेशन? तुम्हारा? मख़ी है किसी और के लिए वो कौने कोई लड़की है? दिदी किसी से बोलोगी तो नहीं मैं किसी से नहीं बोलूँगी बताओ ना? बोलोगी तो नहीं? भूल वाली लड़की, उसी की आखो के ओपरेशन के लिए पदमाश कहीं के? चिकु बेचारी मासूम है ना कववादीदी? अरे बापरे, तुम्हारे दिल में ये सब चल रहा है कुछ भी हो, तुम्हारा दिल बहुत अच्छा है, सब ठीक होगा लेकिन कववादीदी मैं इतने पैसे कहां से इकठा टरूँ दो हजार रुपे चाहिए इसके लिए, एक डॉक्टर बोल रहा है, अगर मैंने दो हजार रुपे भर दिये, तो उसकी आखे पूरी तरा से सही हो जाएंगी उसे छोड़ो, तुम कौन सा काम जानते हो? मैं थोड़े दिन के लिए टेक्सी का किलीनेर था और वही पर ड्राइविंग भी सेखी आच्छा फिर आइने के दुकान में, आइने के बारे में भी बारा और क्या जानता हूँ ऐसा पोचने से तो मैं फिर कुछ भी दिन जानता क्या खाओगी तुम? मोहन तुम जो भी खिलाओगे मैं वो खाओँगी एक मसाला डोसा और दो कौफी का अब कितना होगा? एक मसाला डोसा और एक कौफी 50 रुपया तो एक मसाला डोसा और एक कौफी बिलके सहित, सामान इस टेबल पर लाना ठीक है? क्या चाहिए सर दो मसाला दो सावर दो कॉफी कुछ होग चाहिए मेडम नहीं जल्ली लेकर आओ उस वेटर की और मोहन की आवाज एक जैसे क्यों लग रही है वो क्या है ना मैं कार वरक्षोप में ही छोड़ दिया है मोहन क्या बात है तुम कुछ नहीं बोल रहा है अपने वो किलाजची के दंदे के बारे में सोच रहा था आज पांच लोड भजना है ना ये दोस्त खाओ खाओ मसाला दोस्त तीखा लग रहा है क्या इतना भी तीखा नहीं है तो फिर मेरे दोस्ते में हो सकता बापरे कॉफी बहुत करम है और एक मसाला दोस्त बोलू क्या नहीं ललललला ललललललला ललललला आरे मेरा दोस्त आरे मेरा दोस्त कोई बात नहीं, देखो अबस दिन तो मुझे छोड़कर चलेगा है ना अब मैं आ गया हूना सर आगे से मत जाना तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगे ऐसी कसम खाओ कसम खाओ कसम खाता हूं सर आगे से नहीं जाओगे लेकिन मुझे दुहजार रुपे चाहिए अजे शिफ पास हजार क्यूँ मेरे पास पुरे 50,000 है आओ, मेरे घर चलो चलो, तुम मेरे घर चलोगे आओ, चलो मेरे साथ चलो जिसने मेरी जान बचाए उसको तरफ पांच हजार रुपे चाहिए जो जो मेरे साथ सरवो जब तक मैं जिन्दा हूँ, तब तक तुम्हें सेंचा करने की कोई दोर्वत नहीं इसर तुम अपना इगर स्वाजना कोई परिशानी नहीं होगी तुम्हें जितने भी पैसे की जर्ज होगी मैं तुम्हें लाकर दूंगा तुम बद मेरे पास ही रहो जब तक मैं जिन्दा हूँ, तुम्हें फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है रुको, मैं लेकर आता हूँ रुको, मैं लाता हूँ यह फूरा तुम्हादा है, इस अपने पास रखो इस मदद के लिए कैसे शुक्रिया आदा करूं समझ में नहीं रहता रात में पैसे लेकर जार और समझ कर जाना इसे भी अपने पास रखो रात में कोई सोरी करने आया तो रात देना उसे फिर भी मैं मेहनत करके इस पैसे को जरूर वापस करूंगा अरे मुझे नहीं चाहिए तुम बिंदा जाओ अगर इस पैसे को वापस नहीं कर सका तो इस बंदूग से खुद को गोली मार लूंगा मैं अरे बापरे तुम सिर्फ पैसे देकर जाओ इस बंदूग को मुझे दे दो तुम आराम से पैसे देकर जाओ अब जाओ। कैने हे यहां सब कुस्त तुमारा ही है। औरे… चौट चॉठ चौट मुझे कॉल। मेरे पंचे हैं। अरे बाप्रे जोर चोर कोई तो इधर आओ जल्दी भात कर आओ गोपाल अरे बाप्रे वो जा रहा है आरे जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी तो क्या बात है मोहन इतनी रात को यह डोक्टर को जो देना है 2000 रुपे मुझे एक काम से जाना है ठीक है चारपा दिन के बाद मैं आऊँगा चीकु इस पैसे को लेकर डोक्टर के पास जाना मोहन मैं अकेले और कुछ मत बूलो जैसा क्या मैंने पैसे दिया ऐसा ही यह बोल रहा है मैं तुम्हें पैसा क्यों देने लगा भला, तुम मेरे लगते क्या हो, रिष्टेदार हो, तुम्हारा जीजा लगता हूं ये स्थाला लगता हूं, या फिर यहां मैंने एक धर्मशाला खोल के रखा है अरे इसने पहले भी यहां पर आकर हमें धोका देने के कोशिश की, रोका तो भाग गया अरे तुम लोग जूट मत बोलो, तुमने मुझे दोजारूपे दिये थे ना, सर्य दारूपीने के बाद जो बोलता है, नशाव तरने के बाद वो भूल जाता है तुम्हारा बाप होगा ना, शकर में मुझे वाला, तो फिर तेरे साथ और भी लोग थे यह ना, वो लोग अलग से आये थे, वही लोग चोर है, इसने चोर को पहले से बुला के रखा था, मैंने किसी चोर को नहीं बुलाया था, सर्य आदमी जूट बोल रहा है, हे भगव इसके सर पर बिजली गिराओ, तो फिर पैसा कहा है, पैसा, पैसा कहा है, पैसा खो गया है, हाँ मैं बेवकूप समझाए क्या, मैनत करके कमाय हुए पैसे को इतनी आसानी से खो दोगे क्या, हाँ मैं पागल मत बनाओ, तुम इज़त से पैसे कहा रखे हो, यह बोलने वाले हो या नहीं, मैं नहीं बोलूँगा, यह चोर है, इसका तो पता चल गया हमें, पहले बोला पैसा दिया है, अब बोल रहा है पैसा खो गया, जब मैंने पूछा तो बोला पैसे के बारे में किसी को नहीं बताऊंगा, तुम नहीं बोलो गया ना, मैं नहीं बोलूँगा, त कौन हो कहां से हो प्रोफेसर चक्रवानी अच्छा वो जो भूत और वर्तमान बताते हैं रहते तो यही हैं लेकिन फोर डेज नहीं तीन दिन के बाद आ जाएंगे मुझे एक खास बात को लेकर चर्चा करने गाथा अरे सर बहुत अच्छे इंसान हैं लेकिन अभी यहां नहीं है एक खास काम के पीछे लगे हुए हैं नाम और पता दे दीजिए प्रोफेसर आएंगे तो मैं ख़बर दे दूँगा अरे यही तो प्रोफेसर है ना वो लेक्चिरर है वो प्रोफेसर है नहीं मां उनको पहले देख चुका हूँ जो आखों से दिखाई देता है वो पूरा सच होता है ऐसा कोई गारेंटी नहीं है आखों देखी चीज कभी-कभी जूटी हो जाती है पंच बूतों, पंच यंत्र सब एक साथ मिलकर आपस में मिलन होकर परचाई को देखकर सच है ये ऐसा कलपनाई भी हो सकती है कृपा करके कम से कम अभी तो प्रोफेसर से मुझे मिलवा दो वो प्रोफेसर ये मैं जानता हूँ देखिए आप चाहे कितना भी बोल ले लेकिन आपकी समझ में ना आने जैसे हजारों सैक्डों विशे हैं इस दुनिया में समझे तो फिर मैं समझ लेता हूँ जिसको आप देख रहे हैं वो साक्षात प्रोफेसर है लेकिन आत्मा के रूप से शरीर के अंदर रहने वाली परचाई है ऐसा समझो आप प्रोफेसर का पार्थिव शरीर देखे थे उस आदमी की आत्मा काशी या पुन्यस्थल या कैलाश में हो सकती है आत्मा वहां से यहां पहुँचने के लिए तीन दिन लगेगा इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ हां इसलिए तीन दिन बाद आ जाओ कैप पी शकूनी पिलाई कॉन्ट्रेक्टर पी डब्लू डी ठीक है हिमत से जाएए सब कल्यान हो सब मंगल हो ऐसा हिमत से आईए कैप पी शकूनी पिलाई कॉन्ट्रेक्टर सावनी का गाउँ अरे बाबरे गुरू मिल गई मचली अरे लाबरे बाया को डॉक्टर मोहन कब आएगा? वो अभी तक क्यों नहीं आया है? बोलो ना डॉक्टर ए रुको जैसा बोला था वैसा ही करना शकुनी पिल्ले की सारी जानकरी लाकर मुझे देना बागी का काम मैं समाल लूँगा सुन लिया? हाँ इस रहम सुन वा जा है? हाँ कर दो लुक्टर कर दो जैसा बोलो रुक्टर कर दो में सुना बागी की तो उना बागी की सारी पील लागी अरे आख में धूल जोग के कहां चला गया हाहा हा हुआ वे इनक फ्राझ कर दो कर दो अरे भाई यहां पर रहने वाले शकुनी पिल्ली के बारे में कुछ जानते हो क्या जानता हूँ ना मुझे उस आदमी के बारे में कुछ डेटेल्स आहिए क्या जानना चाहते हो क्या जानता हूँ आदमी के बारे में कुछ जानता हूँ क्या जानता हूँ मेरे आखों के लिए कोई परेशानी नहीं होगी विश्यू आल दवेश्ट दो दिन यहां ऑब्जर्वेशन में रहने दो मेरे बोलने के बाद दिश्चार्ज कर देना ठीके सार मैं चलता हूँ तुम आओगी मैं जानती थी मुझे आने में जरा देर होगी दानाम है रामकृष्णन पिल्लाई पिताजी ने इस नाम को रखा दानाजी की याद के लिए देखो तुम मुझे राम या रामकृष्णन या डॉक्टर बला सकती है कोई और मुझसे यहां मिलने आया था क्या? हाँ एक अच्चू नाम का आदमी आया था वो तुम्हारे बारे में पूछ रहा था तो फिर मैं कल आता हूँ अब तुम्हारी आखे ठीक होगे तुम सब कुछ देख सकती हो अब तुम्हारा हम करो वैसे राउंड के लिए समय हो रहा है मैं जाकर आता हूँ मोहन क्यों नहीं आया? मोहन नहीं आया है ऐसा पता होता तो मैं पट्टी कभी नहीं खुलवाती धोका दिया है मुझे अब आओगे तो बात ही नहीं करोंगी कब शकुनी मालिक आपकी शादी हुई? सन 1969 तारिक तिरा फरवरी की है पहला जो बच्चा हुआ अरे दो ही महीने हुआ तुम्हारे बच्चे नहीं शकुनी मालिक के सन 1969 में चौड़ तारिक को मोल लक्षट में हुआ मोल लक्षट में बच्ची का नाम? विक्रांट विक्रांट? विकास विकास एक बात बूल देता हूँ मैं कितना कुछ त्याग और मेहनत करके मैं शकुनी मालिक की डायरी को चुरा कर लाया हूँ वो आदमी अभी आएगा मैंने तुमसे बोला था ने इसके इंदर जो भी है उसे अच्छे से पढ़के याद करो जोड़ी जेट पढ़की शो गया था मैं उसके बाशुक के जीवन में तरक्की ही तरक्की हो रही है ऐसे कदम पर कदम एक साथ आगे मत बढ़ो एक एक करके बढ़ो वो मैं बोलता हूँ याद रखना अब देखो जिंदिगी के हर कदम पर मेहनत करके आगे बढ़ा है ऐसा शकुनी ने लिखा है वो आदमी आते वक्त हमें जो मिलने वाला लक्षमी देवी के दर्शन को अपने पैर से ठोकर मार कर गिराया तो मेरा रविया बदल जाएगा ए भाग शकुनी माली का रहा है अरे ध्यान रखना मुझे शर्मिनना मत करना मैं शर्मिनना नहीं करूंगा आईए शकुने पिल्लाई आगे कुछ मत बोलना तुमारा पूरा जीवन मुझे 3D फिल्म की तरह दिखाई दे रहा है तुमारे सारे दुखों को मैं दूर कर दूंगा अरे 3D पुराना श्रीकांद अपना ही क्लाइंट है पुरान शास्त्र दोनों आपस में शामिल हुए हैं इधर आपके जिंदगी की शुरुवात हुई सीमेंट सरिया के कारोबार से आपकी शादी सन 1969 तेरा फरवरी को ही है शकुने पिल्लाई को 1971 चौदा फरवरी को एक लड़के का सुक प्राप्थ हुआ हुआ ना हाँ चलुआ हुआ आप ने उस बेटे का नाम फिकरान थी रखा ना हाँ बताईए अरे ये कैसे आपने काकड़ी की धंदे से शुरुवात की उसके बाद नारियल का धंदा शुरू किया गरीबों के पेट पे लात मार कर आप पाप का पैसा कमा रहे है हाँ दूसरे के सामने बोलने से हिचक चा रहे हैं क्या कुछ नहीं गुस्सा करेगा अरे मेरी बात सुनो अंदर चले जाओ उसके बाद अब पंचायद रोट का कॉंट्रेक्ट लिये थे सरकार और कर्मचारियों को आपने धोखा दिया है मैंने किसी को दौकार नहीं दिया बस जीवन भीता नहीं वंचित हिया है ना आप कुछ मन बोलिए आपने राजनेताओ के साथ हाथ मिला लिया है चोटा मुटा धंदा करके सरकार को लुटा है आपकी काफी तरिक पी हो रही थी मैं सही बोल रहा हूँ ना वो इमारत जीसे आपने हाउसिंग बोट के लिए बनवाई थी जबसे वो तूटका गिर गया तबसे आपके उपस शनी की दशा है सेमेंट कम होनी की बज़े से वो इमारत गिर गई आप गोट गये थे मार खाये थे अब जो दिख रहा है वो पुरा शरीर पानी है ना जिसने तुमारे दो नम्मर के दंदे में साथ दिया उसी वसीकुटी इंजीनर के साथ तुमारी बीवी भाग गई है ना मैंने सही कहा ना बोलिए आपको बीवी चाहिए या गवर्मेंट का कॉंट्रेक्टर बनना है मुझे बीवी नहीं चाहिए बेरी गोड मुझे बीवी तुमारी बीवी तुमारी बीवी तुमारी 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 तुम यहां बेटा तो यह है राम कशना पिल लई का गर मैं भी आता हूँ क्या बात है आज तुम जल्दी में हो मा आप इतनी दिनों से जो सोच रही थी वो आज मैं भी सोचा हूँ तो इसलिए मैं क्या है मज़रा सोच कर देखो मुझे यह काम करने के लिए आप जवर्दस्ति का रही थी न वो बातरूम में टैंक के बारे में तुम उसे खरीद कर लेकर आये हो क्या वो नहीं तो फिर बगीचे में बस्ती बनाने का काम अरे आप भी न मा एक डॉक्टर की मा होकर खाली टैंक के बारे में सोचती रहती हो कभी फ्रीज काम नहीं करता है तो कभी कुकर काम नहीं करता है ऐसे थोड़ी ना चलेगा मा वो क्या है ना, तुम राम कृष्णा की मा हो ये सब छोड़ो, क्या बोलती रहती हो अरे जादा उड़ो मत, क्या बाचे बताओ मा आप से मिलाने के लिए किसी को लाया हूँ मैं कौन? कौन है, ऐसा पूछने से तुम्हारी बहु है, ऐसा बोल सकती हो आखिरन तुम्हें तुम्हें अच्छा खयाल आया ना कहा है, जरा मुझे मेरी बहु को देखने दो ऐसे नहीं, अच्छे से साड़ी पहन कर लक्षमी दिवी के जैसा आजाओ बहु को अपनी सासुमा को देखकर इंप्रेस हो जाने दो नहीं तो रामकिष्णा के अंदर एक कॉंपलेक्स का आदमे मैं उसे बाहर आने में मजबूर बद करो हाँ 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 करा दो वी गड़ गया शर्माउमत, गाना बहुत अच्छा था उसकी वज़ा से ही गिर गई होगी अरे, मैं तुम्हारी मा हूँ अरे, सोरी, ये है राम कृष्णा की मा नमस्ते सब पताया इसने वैसे, शानी तुम इतना सुंदर गाना गाओगी, मुझे नहीं पता था मेरा दोस्त है, जितनलाल मदलाल, दुनों एक ही है बहुत मश्यूर मुजिक डिरेक्टर है, मैं उनसे मिलवाता हूँ अगर शानी बड़ी गायक बन जाएगी तो, लेस्ट ट्राइद अलाग कुछ भी हो, आज वो सब नहीं चाहिए मेरी इस बच्चे को मुझे आप भर के देख लेने दो नमस्तर सर हलो, क्या बाद? आज शाम को साड़े आठ बजे रिकॉर्डिंग फिक्स रखा है सर कौन सा थेटर? मिन्नरवा थेटर मिन्नरवा मिन्नरवा, ये किसे पूछ कर फिक्स किया? कोई और थेटर नहीं मिला सर तो रिकॉर्डिंग कैंसिल बिना क्वाल्टी के सौंग बनाना ये जितनलाल का काम नहीं है अगर इसे छोड़ा तो लेट हो जाएगा क्रिश्णा, वो कौन है? उसके वक्त के मुताबिक जितनलाल का वक्त नहीं मिलेगा रिकॉर्डिंग का टाइम बदल दो नहीं लोगों से गाना को आकर गाना हीट कर सकता हूँ मैं क्या सर? कोच्यों मत बोलो अरे, क्या हुआ? लिरिक्स पूरे लिखते हैं ना? सर, इसी आदमी ने गाना लिखा है चोरुपली कृष्णा नायर नमस्ते सर अरे, कोई साभी नायरो मुझे फर्कने पड़ता बस लाइन अच्छी नहीं होगी तुम्हें धक्के मारके निकाल दूगा आप जरा देखी तो, सर हाँ, देखते हैं, चलो कब कम बूस करेंगी, सर? मैं नहीं करता हूँ अरे, इस तरह के नहीं लोगों को मुवी में सौंग करके म्यूजिक करने का यह जितन से नहीं होगा सर प्लीज अभी मेरे सर में पूरा म्यूजिक चल रहा है भाई, बात में हम बात कर लेंगे प्लीज कॉम, प्लीज कॉम, हाँ, आईए हाँ, बेटा लिरिक सुनाओ बीवी गाएब है और जो पती पुलीज स्टेशन गया है, तब ही सौमद है यही सिचशन हाना, हाँ, उस पर एक लिरिक स्लिको बेचारी जिन्दगी साली जिन्दगी कैसे मेरा दिल बरदाष्ट करेगी बेचारी जिन्दगी साली, पाप की जिन्दगी, मेरा दिल कैसे बरदाष्ट करेगा बोला दिल बरदाष्ट नहीं कर रहा है, साधारण वाक्य है यह क्या है, साला पाप की जिन्दगी दो तीन अच्छे शब्द हो जाते ऐसा सूचा था लेकिन लेकने का क्या मतलब आखिर क्या मतलब बताो सर आप ही लेके देख लो इधर दो देखने दो अच्छा इस तो अरे ने ने इस तरफ है यह भी तुमने ही लिखाना है आदर दो अले जिन्दी की बरदाश्ट निकर रहा है इतर दो बागी कोई तब दो दिलबरदास्ट नहीं कर रहा है, आगे इसे इस तरह की काविता मत लिखिना, इंसान को पागल करने के लिए तेरे जिसे लोग आकर कुछ भी लिख देते हैं यहां पर, कितना बेकार है, निकल यहां से, निकल, अरे दिलबरदास्ट नहीं करता है, इसे आदमी को छोड़ो कि प्लीज, मेरे अंदर पूरा म्यूजिक घुम रहा है भी, है क्या कर रहे है सर, परिशानी है क्या, लोग तुमारे बारे में बहुत गंदी-गंदी बाते बोल कर जा रहे हैं, बात क्या है? अरे लोग इतना गंदार लीरिक्स लिखते हैं कि मेरा बार जाने का मन ही नहीं करता है, दोस्त, यह क्या है? अरे उदास का सौंग है, दिल बरदाशनी और आबेचारी सले जिंदी यह सब बखवास गाने हैं, अरे थोड़ा ग्यान देकर छोड़ दू, रक्षक बनकर अपनी जिंदीगी बना लो, नहीं बड़े आदमी बने गये हो ना? अरे मेरे पुरानी बातों में क्या परशानी है? चाभी ऐसा हो गया है क्या? हिंदी फिल्मों और तमिल फिल्मों की कॉफी मार कर ही तुम बड़े आदमी बने हो? अरे जुबरो अगर टैलेंट है तो आगे लाओंगा मैं अच्या? तुम्हारा खमन इतना बड़ गया? अरे बाहर जाकर चार आदमी से पूछ कर देखो जिसके पास टैलेंट है अगर उसे लेकर आया तो चांस दोगी क्या? टैलेंट है तो दूँगा टैलेंट तो है? इंसान के शरीर को फार कर चीर कर रखने वाला तुम म्यूजी की दुनिया में कैसे? वैसे पार्टी को ने हाँ पार्टी को मैं लेकर आऊंगा लेकिन तुम पलतना नहीं अरे तुम लेकर आऊ लेकिन टौलेट नहीं होना चाहिए ठीक है? तो फिर सर आपके समय को मैं ज्यादा बरबाद नहीं करूंगा ओके? लेक रहाँ लेक रहाँ जाओ ये सब पॉपी करने के लिए रख्या हो क्या? अरे चोर कहींगे बरू कोई तो आ रहा है? लगता है कोई नहीं पाठीर कितने दिनों से मैं तुमें ढून रही थी? कौन हो तुम कववी? कववा नहीं, चील हूँ मैं तुम मेरी अनुमती के बिना इस पवित्र स्थल में घुसाई हो, इतनी हिम्मत? अरे, कल मेरा शिष्य जगदंबा मा के आश्रवात से हनुमान बनकर लंका दहन करने आया था शिष्य? कौन है या? लगता है कोई स्त्री आई हुई है उसका जल्दी से वहिशकार करके भेजो यहां से स्त्री, तुम्हें तुरंत बाहर जाने के लिए बाबाजी बोल रहे है अबे हिदा थे कहीं के? तुम लोगों का ये काला धंदा मैं नहीं जानती हूँ, ये सोच रहे हो तुम? दिम्बू टोटके के नाम पर उस बेचारे चाय की दुकान वाले गोविद को तुम लोगों ने धोका दिया ना? हम लोगों ने धोका ने दिया, वो आदमी खुद धोका खाया तुम लोगों ने उस शकुनी पिल्लाई के घर को ढूंड कर उस आदमी के नोकर को जाल में फसा कर उस आदमी की डाइरी को चुराया है ये सब मैंने देखा है डाइरी को चुराया नहीं मंगवाया है ये बात तुम ही कैसे पता चली तुम्हारा मैंने पीछा क्या पीछे नहीं किया अगर तोता बूला होगा है लगता है उस तोते का स्थर्वनाश होने का वक्त आ गया है उस तोते को जहर नहीं पिलाया क्या ऐसा गुरू जी बोल रहे है सुन मेरे तोते को जहर नहीं पिलाना है तुम्हारे बाप को पिलाना है जहर तुम दोनों को सबक सिखा करी जाओंगी मैं आज तुम लोगों को छोड़ूंगी नहीं मैं देखो, देखो मेरी माँ, चिलाओ मत अच्छा, अच्छा, नाम को उस शकनी को यहाँ आने दो उस आदमी को धोका देकर तुम लोग हजार रुपे कमाई वो हमारी जरूरत के लिए मुझे भी आधा चाहिए अरे वो दो कपका निकल चुका वो अपने दिल में ही रख लो, ऐसा बोल रहे है तुम गुरू और चेले को मैं एक साथ सबक सिखाऊंगी हाँ, मैं शकुनी पिल्ले को बोलूँगी और शकुनी पिल्ले, पुलिस में बोलूँगी मैं अधा पैसा देने के लिए तुम्हारा गुरू बोल रहा है तुम क्या सोच कर इसे अधा पैसा देने के लिए बोल रहे हो सरवनाश हो जाएगा, दे दो इसे ये तंग करने वाली स्त्री है मैं पैसे देने के लिए बोल रहे हो ना आरे बोलो इसको पैसे देगा न मैं बोलता हूँ देगा ये ठीक नहीं हो का देख लो लाव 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 पैसे दो देखो पूरा पैसा मत लेना जाओ जाओ निगल जाओ लाश का इंकी तुम यहां बैटकर पथर गुमाते रहो मैं कितनी मैनत करके वहां से खबर लेकर आता हूँ तुम्हें अकल नहीं इसलिए ऐसी खबर लेकर आते हो तुम्हारी गलती की वज़े से भदरकाली इतनी दूर तका गई तुम जेल जाओगे मैं जेल जाओँग तो तुम भी जाओगे पता अग्सियल गाम का खून है एड़ापल्ली तुम्हारी सर में हखचिपकली को गुसा होँगा जांत रहा हुँ चक्रबाणी तुम्हारे सर को चक्र से काट दूगा तुम तरह बाहर आओ, तुम्हारा भूत, वर्तमान, भविष्य, कुंडली सब को भस्म करके रख दूँगा निकल जाए या से, निकल जाए, चल चल निकल, बता रहा हूं मैं तुम्हार निकल आ, तुझे बताता हूं कमेन यह है, मश्रूर संगीत कार, जितललल मदलल, दुनों एक ही है आए बटिये यह बहु लड़की, शालिमी, मेरे संगीत के ज्यान को लेकर के, मैं पहली बार बोल रहा हूं कि यह लड़की, बहुत ही अच्छी गाइका है वो, गाना सुनकर मैं बाद में फेस ले लेता हूं शालिनी, क्लासिकल पड़ी हो क्या? दो डाइकार्ड के बिना सांस लिए, गा सकती हो क्या? शास्त्रिय संगीत मैंने नहीं सीखा गाते वक्त आरोकन में, स्वर अवराहन में भी हवाती है रुखो, रुखो, तुम है ना? पहले गवाकर देखो, पसंद आये तो चांस दो और तुम अपने ग्यान का भाशन देकर भढ़ाओ मादी वो, क्या है ना? येस, जितनी स्पिकिंग क्या? जानू मानू मेरा कूछ नहीं कर सकता मेरे वक्त के मुताबिक रिकॉर्डिंग में आकर गाएगी तो चलेगा क्या? क्रिशन दास? क्रिशन दास कमपनी को कैसेट देने के लिए मेरे से नहीं होगा मेरा गाना भी नहीं मिलेगा सो अगर या हो तो गवा कर देने के लिए काफी है मैं मेरे गानों को इटकर आना अच्छे से जानता हूँ हां ओके-ओके ठीक है हां आज मैं थोड़ा भीजी हूँ कला हो लड़की के गाने को आराम से मुझे सुनना होगा यहां कहीं हमें धोखा देने का रास्ता तो नहीं है ना आरे नहीं यार कल ठीक कर देंगे हिम्में से जाओ क्या हिम्मत से जाओ आ रामा यह कौन सा कैसा है अरे चुप रहो शरीर में कोई कमी नहीं है साड़ी में कमी रहेगी तो मैं संभाल लूँगा मैं कोशी करूँगा क्या कहते हैं देख अभी बोल देता हूं आगे इसे इसामत करना मैं इससे शादी करने वाला हूँ तो इस बात को दिलो दिमाग में बैठा लो अले इसे पहली बोल देना चुई था ना अब फिर अभी डरो मत कर बैन को अजब देशते हैं इसे ट्रैक बनाने की जिन्दादारी मेरी पच्छा ठीक ना अलो येस हां शाली नी मेडम का गर है प्राइवेट सेक्रेट्री जी के कुमार स्पीकिंग अब बोला सेट वर सेट अच्छा कॉल सीट अरे उसे इंदे में बोलना चाहिए था ना भाई उन्हांस ही नहीं है जीन मेने के लिए फुल मुखिंगा है अरे मैं क्या कर सकता हूं और वैसे एक और वाद वहां बोलने के बाद यहां मत आना ठीक है आपस में अच्छा कर लेने चाहिए हां एक ही शाली नहीं तो है करने चाहिए है ऌलो हम नीकल चुके है अजै ना डिक थी झार मार फांच ऑना जाता है वो लोग बार वार फंकर के तंग करें तंग अहां यह लिजिए हुआ हाँ जोड़ा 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 कर दो झाल झाल रखो भाई रखो तो फिर कुल मिला कर देखा जाए तो शालिनी को जो आँख मिला है वो इसके पीछे की वज़ा वो नालायक ही है न अरे तुम जरा धीरे वोले न जेल में होकर उसने इसको पहचाना नहीं लेकिन बाहर आ गया तो आपस में मिल जाने का और उसको पहचानने का मौका मिल सकता है अरे बापरे अरे ऐसा कुछ हो गया तो हमारी ये ग्लैमर जिन्दिकी की वार्ट लग जाई है अर्चु भाई अब तुछ करो इसलिए कुछ भी हो जाने दो इसको से मिलन नहीं देने का अमेशा असके उबर गड़ी से गड़ी नजर रखने का अभी वो लोग आपस में मिल गए तो तुम्हारी चमडियू धेड कर रख तूगा मैं रखो भाई रखो मेरी चमडियू धेड कर रख देगा ये शाली ने तुम्हारे इस टाइड शेडूल में मेरे लिए भी थोड़ा समय निकाल लिया करो मैं कुछ गलत तो नहीं कह रहा तुम ऐसी बाते क्यों कर रहे हो अरे इतना समय दे रही हो इसका मतलब वो भी हम डॉक्टर लोग सुभा से शाम तक बहुत महनत करके एक एक पेशेंट का इलाज करते हैं और अगर उनसे एक भी पैसा मांग लो तो हमें दोशी ठेहराते हैं वैसे समाज का सिवा है ना इन पर बात करने से कोई फाइदा नहीं जिसका किसमत में जो लिखा है उसे वही मिलेगा मैं बच्पन से एक अश्ट खेल रहा हूँ नहीं तो दुनिया में कितने सारे लोग पड़े हैं फिर भी मेरे पिता जी ने जो नाम रखा है राम किष्णा पिल लई मेरे नाम को सुनते ही पूछते हैं कमपाउंडर हो क्या क्या हुआ तो नहीं कर रहा हूँ बिल्कुल नहीं एक हिसाब से मैं तुमें बोर ही करने आया हूँ मुझे बरदास्ट करने के अलवा तुमारे पास कोई रास्ता है मेरी जिंदगी में हमारी जिंदगी का ये पलखुशी के माहौल में बदल जाने तो मेरी यहीं चाहत है इसलिए यहाँ पर आने के लिए कहा था तुम से शालिनी, मैं किसी काम के लायक नहीं हूँ ऐसा तुम्हें भी लगा क्या? यह कैसी बात कर रहे हैं? है क्या? मेरे सवाल का जवाब दो बस मैं तुम्हें ख़डूस लगा हूँ क्या? सच बताओ नहीं एक लड़की का पीछा करने वाला लगा हूँ क्या? कोई घमंडी इंसान लगा हूँ क्या? नहीं जरूरत परने पर प्यार करने के लायक है ऐसा लगा क्या? हाँ एक लड़की के साथ जिन्दगी जीने की योगिता है ऐसा लगा है क्या? करता हूं I love you क्या एक मंगल सूत्र मा ने खरीद कर रखा है क्या वो मंगल सूत्र तुमारे गले में बांदू बोलो बनवाओगी अगर बोलने में शर्म आ रहे हैं तो इशारा ही कर दो देखो तुम गलत मत समझना मेरे दिल में पहले से ही कोई और है मैं मोहन के आने का इंतिजार कर रही हूँ शालनी जब मैं अंधिती तब वो हर वक्त मेरे साथ रहता था चाहे सुख हो या दुख वो हमेशे मेरा खयाल रखता था उसी की वज़े से मेरी आखों की रोशनी वापस आई लेकिन आज वो ही मेरे साथ नहीं है शालनी ये बात कभी बताया क्यों नहीं तुमनी बताना चाहती थी पर नहीं बता पाई अब इस बात को छपा कर रखने का कोई फाइदा नहीं मुझे नाम और शहरत कुछ नहीं चाहिए मोहन से एक बार मिल्लू काफी है घर से जब निकलता हूँ तुम्मा हमेशा कहती ही राहुकाल देख कर जाओ मुझे इन सब बातों पर ज्यादा विश्वास नहीं था आज तक मैंने उसे देखा भी नहीं है आज ही पहली बार राहुकाल को देख के आया था अभी राहुकाल में कुछ काम नहीं बनेगा है ना शालनी श्री है क्या अरे बेटा तुम यहां कब आए तुम्हें भूक लगी है देखो बेटा किस्मत में जो लिखा है वही होगा तुम्हारी मासूमियत का फायदा उठाने वाले बहुत लोगों को देखा होगा लेकिन तुम्हारे बारे में मैं सब कुछ जानती हूँ चिकुव भी बहुत बड़ी गाईका बन गई होगी है ना कववा देदी इस मंदिर के बाहर बैट कर ना जाने कितने साल गुजार दिया मैंने तबसे लेकर आज तक कितने लोग यहां प्रातना करने के लिए आते है उन में से कुछ लोग थोड़े दिन के लिए हमेशा दिखेंगे नहाकर तिलक लड़ा कर नारायन का नाम लेंगे भगवान के पैरों में गिरकर अपने काम को निकलवाएंगे बाद में नहीं थोड़े दिन तक वापस फिर मुड़कर देखेंगे भी नहीं बाद में आएंगे तब आएंगे जब कोई परिशानी होगी तरक्की मिलने के बाद इंसान भगवान को भूल जाते हैं इसमें इंसान इंसान को भूल जाए ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है बेटा एक कुब बहुत अच्छी लड़की है कोवादीदी कोवादीदी आप देख लेना मुझे देखते ही वो पहचान लेगी और दोर कर आएगी आएगी ना कोवादीदी आएगी बेटा वो बहुत अच्छी लड़की है एक दिन आएगी कववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव जोका देकर दो दिन तक यहां कोई भी शक्स जानी सकता है। लेकिन एक नौजवान लड़का मोहन नाम का इलाइची का व्यपारी है क्या। हाँ ऐसे आदमी को मैं नहीं जानती हूँ। अगर मैं नहीं जानती तो यहां कोई भी नहीं जानता होगा। सर जी, आपके हाथ को देखू क्या, मैं भविश्य बताती हूँ। नहीं, इन दिनों मेरे बहुत ही बुरे हालाज चल रहे हैं। बता नहीं सकता। ज्यादा डेटेल्स जान लिया तो तालाब में कूद कर मुझे अपनी जान देनी पड़ेगी। चलता हूँ। कर रहे हैं जान थात्याओ को ते तो झालाब में वहाँ का भीन का नहीं चल थीजस कुरिए ओल्शा डेगी। को χ क्या बात है रामा कुछ खबर मिली क्या मिली लेकिन लेकिन शालिनी कुछ दिन तुम्हें और इंदिजार करना पड़ेगा मोहन यही नाम था ना उसका हां ऐसा ही मैं जानती हो ना क्या बात है रामा कुछ तो खबर मिली है ऐसा बोलो उस आदमी की कुछ खबर तो मिली है लेकिन वो आदमी जर्मनी टूर में गया है वो चार-पांच महिने के बाद आएगा रामा तुम सच बोल रहे हो क्या अरे मैं तुमसे जूंट क्यों बोलूंगा शालिनी जब मैंने ल दूर बोला तो कई जगहों पर जाता रहेगा कुछ भी हो उसे मिलने के बाद शालिनी तुम शांती से सोतो सकती हो मोहन से मिलने तक मुझे चैन ही नहीं मिलेगा शालिनी मुझे पता है हम जिससे प्यार करते हैं से मौनी के बाद कैसा दर्द कोंगा मैंने अंजाने में बोल दिया वह शाम को में वैसे जर्मनी का कुछ कॉंटेक्ट नमबर मिला तो मैं बताओ कर दो कर दो कर दो हुआ है कि इदर कुछ नहीं जा बाहर निकल जा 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 जाने के लिए बूल रहा हूं तुमे सुनाई नहीं दे रहा है निकल जाएं से, नेरे लिए ठीक नहीं हुआ फुरुसको खबर करती newborn, जाएं से, जाएं मुझे शानी से बिलना है कि कि इज दे बढ़ूर बैटार कहीं आए मिलने के लिए तुम मुझे जानता नहीं है शालनी बेठो, अरे बेठो जेल में तुम खुश थे, क्या? शालनी का है वो बस आई रही है मैं जानता हूँ शालनी मुझे नहीं भूल सकती वो कभी नहीं भूल सकती मुझे अपका? अब बेवकूफ कहीं के आज उसकी वकात और तुम्हाजी वकात में तुम्हें पता है कितना फरक है मैं जानता हूँ क्या जानते हो? वो आज रानी की जिंदगी जी रही है और तुम? वैसे, अगर तुम्हे कुछ चाहिए तो मुझे से बोलो मैं देता हूँ मैं मदद मागने के लिए नहीं आया हूँ मैं सिर्फ एक बार शालिनी से मिलना चाहता हूँ शालिनी से मिलकी में चला जाओंगा एक बार मिलने दो रुको, तुम नहीं मिल सकते फिलाल के लिए उससे मिलने के लिए बहुत से लोग आए तुम पार मिलने दो क्या हुआ भाई कोई तो तुमसे मिलने के लिए शौर मुच आ रहा था हुआ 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 है यहां कोई नहीं है क्या हाँ क्या चाहिए मैं तुम्हारी मा आप कौन हो जाके बुला के ला जल्दी जा ओ अच्छा तुम मुझे पहचान होगे की नहीं कववा दीदी ऐसा सब लोग मुझे बुलाते हैं कववा दीदी आईए बैठिये कववा दीदी तुम्हारी खातेदारी को स्विकार करने नहीं आयू यहां तुम्हें पैसा मिला ऐसा सुना मैंने तुम्हारे पास बहुत सारे पैसे होंगे यह भी सुना की साथ साथ घमंड भी है तो मुझे तुमसे मिलना ही पड़ेगा है ना बिना देखे कववा दीदी कैसे भरुशा कर सकती थी चब आगे से नाम मत बुलाना पहले मंदर के पास छोटा सा फूल का दुकान चलाती थी उसी लड़की को मैं अच्छी तरह जानती हूं वो मुझे कववा दीदी बुलाती थी लेकिन तुम्हारी वज़़े से आज उस गली में बहुत सारे बहमान और कुट्टे पल रहे हैं लेकिन मैं उन पर थूकूंगी मुझे आप गलत समझ रही हो सही कहा, मेरा दिमाग फिर गया है तुम्हें एक बेचारी मासूम हो ऐसा मैं सोचती थी एक अच्छी दिलवाली हो, ऐसा सोचती थी मैं सोचा था, बहुत प्यार करने वाली लड़की होगी लेकिन सब गलत सोचा तुम्हारे पास धेर सारा पैसा है, ऐसा सब लोग बोलते थे पर मैंने भरोसा किया, गलत थी मैं अब तुम अंदी बन चुकी हो बहरी हो गई हो तुम, घमंडी हो गई हो जो तुमसे प्यार करता था, उससे ना पहचान पाओ इतनी बुरी हालत है तुम्हारी, तुम्हारी आखों में वो शमता नहीं रही कवा दीदी आप जो बोल रही हो, समझ नहीं आया समझ में नहीं आया, समझ में आया होगा, तब भी तुम ना समझने का ना टक करोगी तुम्हारे लिए जिसने आख, नजरिया, शाहरत दिया तुम्हें, उस मासूम लड़के को देखकर तुमने पहचाना नहीं बोलो, तुझे सामने से देखकर पुकारा भी उसने, तब भी नहीं पचाना उसे बोलो, ओ, तुम्हारी आउकात के बराबर नहीं है न वो अरे वा, पुरा परिवार है यहाँ, पुरे जायदात को हड़पने के लिए दीदी, पहले मेरी बात तो सुनो अभी मुझे कुछ भी ने सुनने का, सब कुछ अपने आखों से देख लिया ना, काफी है दिल शान्त हो गया है, चाहे किसी को भी भूल जाओ, लेकिन उससे मत भूलना तुम्हारा वो मोहन मेरे सामने आके रोने लगा, कहां चली गई मेरी शालिनी अब वो एक महल में रहने लगी, लेकिन जो कुछ भी हुआ है, उससे कभी मत भूलना बेटी अबे चुब ना लाए कहें के जाने से पहले, एक और बात कहनी है तुमसे अगर दुबारा सड़क पर नहीं आना है तो, इन कुत्तों को यहां मत पालना दीदी हेलो, रामा है क्या? अच्छा बेटा, तुम कुछ क्यों नहीं बोल रहे हो? क्या हुआ? तुम पी रखे हो? हाँ? हाँ, हाँ कुवादीदी आज मैंने पिया है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है एक शालनी थी जिससे मैं बहुत प्यार करता था वो भी मुझे छोड़कर चली गई तो मैं क्या करता? शालनी के मिलने के बाद मुझे भी ऐसा लगा कि मुझे भी कोई प्यार करने वाला है लेकिन मेरे से गलती हो गई वो गाईका बनने के बाद मुझे भूल गई मुझे उसकी बहुत याद आ रही थी कवादीदी इसलिए मैंने थोड़ी सी पी ली ताकि दुख ना हो मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था मैं जाता हूँ कहां पर? मैं नहीं जानता लेकिन मेरे चीकू को मैंने जिस सलक में देखा था उस सलक में मैं अभी नहीं जी सकता जब भी इस सलक को देखता हूँ तो उसकी बहुत याद आती है मैं जाता हूँ कवादीदी बेटा सुनो मैं उसके बिना नहीं रह सकता कहीं भी चला जाओंगा, लेकिन दोबारा यहां नहीं आओंगा, नहीं कहुआ देदी, कभी नहीं आओंगा, क्या हो गिया ऐसे? आओंगा जाओंगा, कॉआणार। हमं, क्या बात है? कोवधी ती, आप मुझे पेचानते हो क्या? उस दिन में मोहन नाम के आदमी को ढूनने आया था. हाँ, याद है मुझे. चालमी जिसके बारे में बोल रही थी. उस दिन आप बोल रही थी न, उस आदमी को जानती हो? आप कुछ पूछ रहे थे इलाइची के मालिक के बारे में न जो अंधी थी उसके साथ श्री कुट्टन ने एक इलाइची व्यापारी का नोटन की कर रहा था वो धोखा देने के लिए या फाइदा उठाने के लिए लेकिन ये मैं नहीं जानता हूँ लेकिन उस ज्धूट की हुजा ही सारी हुजा है एरे बापे, ये सब तो मैं बिलकुल भी नहीं जानती थी कोई भी कुछ भी नहीं जानता है और किसी ने जानबूच के भी नहीं किया है लेकिन जो होना थाओ वो पूरा हो चुगा ना सुनो बेटी, मैं तो मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं यह सब किसके लिए गा रही हूँ किस लिए गा रही हूँ मुझे यह सब नहीं चाहिए अब इस बारे में बात करके क्या फाइदा हम इसी लिए आये हैं मोहन कहा है यह जानने के लिए उसे लेकर जानने के लिए वो कहाँ पर है, मुझे बता दीजिए मोहन वो मोहन मोहन कहीं चला गया लेकिन मैं नहीं जानती कहा उसने कहा था वो वापस नहीं आएगा कहाँ भी होने दो, हम उसे धून निकाँ डॉन्ट पिस नहीं, कम आएगा मैंने क्या किया है आवाज मत कर, मार गालो को तुझे मारो मारो, आने जाने वाले सब मारते हैं मैं कोई कोई प्रेशन के रहा हूँ, क्या अब अब यहाला है कहीं कह बेव को कहीं कह, कर दा एक नमर का तू अब क्या क्या वो कोवा दिदी कॉंदर किसने ने दिया मैंने कहीं जान मुझकर तु पैचा नहीं, वो खुद अन्दर आ गई तो फिर तू किस नम का सेक्रेटरी मन के गूंब रहा है सेक्रेटरी में क्या परेशानी है तू सर पर बेढ गया है उससे मिटाने का वक्त आ अगय हाबी उसके लिए तू मट ढरो वो जगह छोड़कर निकल गया है वो कां गया, किसी को नहीं पता लेकिन उसे ढूंडने की कोशिश करेगी उसे कहीं चेर्च में जाकर बोलो भरफसा करेंगे जब तक कुमार जिंदा रहेगा वो आपस में नहीं मिलेंगे मैंने का ना हर गिज नहीं मिल सकते चाहे कुछ भी हो जाए ऐसा मैं नहीं होने दूंगा जाए मुझे अपनी जान में देने का अड़ जुकर कम ओन शालनी, ट्राइटो अंड़स्टेंड तुम अगर गाना नहीं गाओगी रिकॉर्डिंग ना जाने से तुम्हारा वो मोहन तुम्हें नहीं मिलने वाला है तुमारी इच्छा पूरी होने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा ना मुझे कुछ नहीं चाले मैं अब गाना नहीं चालती हूँ किसके लिए गाओगी हूँ तुम जिससे प्यार करती हो वो संकीत और मोहन से मोहन तुम्हें छोड़कर चला गया है ऐसा तुम ठोसरी हो क्या अब है किभ़े तुम्हें सहारा देने वाला एकसाप से तुम जो ग़ा नहीं हो सकता है कम से कम उसमय में तुम सारी बातों को भूल वे सकती हूँ मैं डली जामआ ऐसी परणी से बहूंगर मैं आंगे आ प्यामании सकती हूँ आंगे से मैं नहीं काँँगे अगर तुम इसे ठुकडाओ तो तुम्हारी जिन्दगी में मेरी कोई एहमेद नहीं है एकी साथ से उस वेशले से शैद तुम्हें कुछ नुक्सान नहीं होने वाला रामा शालेनी शालेनी तुम्हें जाना होगा चिक्कू ुम्हें! कर दो कर दो